Android की तरफ से अगली बड़ी चीज यहाँ पर क्या हो सकती है? वेल, वो android 16 बिल्कुल भी नहीं है। एग्जैक्टली में वो Android XR है जो यहाँ पे गूगल ने फाइनली दिखा दी अपने आईओ में। और इसके साथ जो ProjectAura दिखाया उसे देख के लगता है कि गूगल का जो विजन है वो यहाँ पे Android को लेकर यहाँ पे किधर जा रहा है। सबसे पहली चीज Android XR वेरेबल डिवाइसेस, यानी कि उन डिवाइसेस के लिए बनाया गया जो आप पहन सकते हैं। और इसके अंदर जो ProjectAura दिखाया गया था उसके अंदर एक ऐसे ग्लासेस को दिखाया गया जो टोटली AR smart glasses होंगे, यानी कि जिसके अंदर एक डिस्प्ले भी रहेगा, आप सामने जो देख रहे हो वो भी देख पाएंगे। प्लस जो एआई ग्लासेस में चीजें होती है ना, स्पीकर, कैमरा या फिर एआई Gemini की बात करें, वो सब भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ ही ग्लासेस डायरेक्टली पेयर होंगे आपके स्मार्टफोन के साथ। हालांकि ये अभी भी कोई प्रैक्टिकल प्रोडक्ट नहीं है, इसके सिर्फ प्रोटोटाइप दिखाए गए, लेकिन जो इन्होंने वर्किंग डेमोज दिखाए वो देख के बहुत ही ज्यादा कूल लगता है। और इसके साथ ही सुंदर पिचाई का भी कहना है कि हाँ यार, वेरेबल टेक्नोलॉजी बहुत ही एक अच्छा फ्यूचर हो सकती है और हम लोग सिर्फ एक टाइम के फॉर्म फैक्टर पे फोकस नहीं कर रहे हैं। मतलब कहने का मतलब था कि वो सिर्फ बड़े हेडसेट वाली चीजों पे फोकस नहीं कर रहे जैसा एप्पल का विजन प्रो था, वो लोग अलग-अलग चीजें एक्सप्लोर कर रहे हैं जिसके अंदर SmartGlasses एक one of the core concept है। और देखा तो चीजें काफी इंटरेस्टिंग तरीके से काम करी। अब चलिए आपको एक समझाता हूँ क्या एग्जैक्टली में AR ग्लासेस या फिर जो एआई ग्लासेस होते हैं वहां पे कैमरा होता है, स्पीकर होता है, माइक्रोफोन होता है और आपकी एआई कनेक्टिविटी होती है जो आपके मोबाइल फोन के थ्रू ये पेयर होकर लेता है, जिसके अंदर आप कोई भी चीज सामने देखते हैं तो उसको एनालाइज करता है, कंटेक्चुअली अवेयर करता है और आपको चीजों के बारे में बताता है। देखो सिंपल सी बात है कि अगर मैं सामने अगर कैमरे को देख रहा हूँ तो वो बता देगा ये कौन सा कैमरा है, कहाँ है। या फिर मैं अगर पूछूं कि मैं अभी यहाँ पर हूँ, यहाँ पे मेरे को नियरेस्ट पिज्जा का रेस्टोरेंट कौन सा होगा, उसके बारे में आंसर दे देगा। उसे मैं अगर बोलूँ कि मेरे को गूगल मैप्स के थ्रू लोकेशन और डायरेक्शन बता दे तो वो भी बता देगा। इस तरीके से छोटी छोटी चीजें काम करती, यानी कि जो Gemini की एआई है उसे यहाँ पे इंटीग्रेट किया गया जिसे आप आसानी से पहन सके और बार बार आपको मोबाइल फोन निकालने की जरूरत ना पड़े। लेकिन ये चीजें ऑलरेडी मेटा के रेबन ग्लासेस में होती है और इससे ये किस तरीके से अलग है मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे आपको एक डिस्प्ले देखने को मिलता है, माइक्रो लेड डिस्प्ले, जिसके अंदर बात है कि ये हमेशा इनेबल नहीं रहेगा, जब आपको जरूरत करनी है तब आप इसे इनेबल कर सकते हैं। और ProjectAura में यही दिखाया गया है, जिसके अंदर मैं बताता हूँ सिंपल सी क्या है। अगर आप यहाँ पे लोकेशन मांग रहे हैं तो आपको छोटा सा गूगल मैप्स जैसा लोकेशन जैसा चीज यहाँ पे देखने को मिल जाएगी और एक छोटा सा डायरेक्शन आपको देखने को मिलेंगे, ताकि आप जो सामने चारों तरफ देख रहे हो वैसी की वैसी चीजें दिखती रहे, लेकिन आपको बराबर डायरेक्शन यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ये चीज बहुत कूल लगी। अगली चीज ये थी कि यहाँ पे कैमरा लगा है तो आप क्लिक कर सकते हैं फोटोग्राफ को और फोटोग्राफ का प्रीव्यू आप डायरेक्टली ग्लास में भी देख सकते हैं, आपको बार बार मोबाइल फोन दिखाने की जरूरत नहीं है। और हाँ, ये कुछ वैसे ही लगता है जैसा आज से कई साल पहले, मतलब 10 साल से भी ज्यादा पहले गूगल ने अपना गूगल ग्लास निकाला था ना, ठीक ठीक उसी चीज की यहाँ पे याद दिलाता है। लेकिन इस बार जो प्रोडक्ट दिखा रहे काफी ज्यादा कंज्यूमर रेडी लगता है, ये एक अच्छी चीज है। और इसके साथ जो अगली जो बड़ी चीज दिखाई गई थी ना, वो था यार इसका डेमो जब ये लाइव ट्रांसलेशन कर रहा था। क्योंकि एक बात बताऊं, एआई का यूज करके ट्रांसलेशन अच्छे तरीके से होता है, लेकिन आज भी मल्टीपल लैंग्वेजेस के अंदर सपोर्ट नहीं है। और इन्होंने स्टेज पे हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन करके दिखाया जो बहुत ही अच्छा था, जिसके अंदर सामने वाला कोई लैंग्वेज बोल रहा है और आप उसे सुनना चाहते हो, जैसे मैं हिंदी में बात करूं, अगर आप मुझे इंग्लिश में सुनना चाहो सो सिर्फ ग्लासेस पहन के आप उसे इंग्लिश में सुन सकते हो और इसके डिस्प्ले के अंदर आपको इंग्लिश का टेक्स्ट और हिंदी का टेक्स्ट भी रियल टाइम में ट्रांसलेट होते हुए देखने को मिलेगा। ये चीज बहुत ज्यादा कूल थी। और इसके साथ ही बताया गया कि इसका जो कैमरा रहता है वो अक्सर एक्टिव रहता है और कोई चीज आप कहीं रख के भूल गए हो तो आप इससे पूछ सकते हो कि ये चीज मैंने कहाँ रखी थी। जेमिनाई की जो एआई रहती है वो यहाँ पे पीछे से ढूंढ के निकाल लेगी आपने कहाँ पे कौन सी चीज रखी थी या कौन सी चीज के बारे में आप डिस्कस कर रहे हो। हालांकि प्राइवेसी रिलेटेड कुछ चीजें यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं आने वाले फ्यूचर में, लेकिन कंसेप्ट काफी इंटरेस्टिंग था। इसके साथ ही बात करें तो गूगल अपने फ्यूचरिस्टिक जो एक्सआर हेडसेट वाले जो प्रोडक्ट होते हैं ना उनको भी यहाँ पे डिच नहीं कर रहा। इसके अंदर ऑलरेडी इन्होंने Samsung के Project Moohan की तो बात करी है और उसका डेमो भी दिया, जिसके अंदर ये पता चलता है कि वहां पे उन्होंने अपना मटेरियल थ्री एक्सप्रेसिव भी लेकर आए और उसे भी एक स्टैंड अलोन डिवाइस के रूप में बनाया, क्योंकि जो AR ग्लासेस जो भी बना रहे हैं ना ये मोबाइल फोन के साथ पेयर होंगे, लेकिन जो Project Moohan रहेगा स्टैंड अलोन डिवाइस रहेगा जैसे को विजन प्रो रहता है, लेकिन इसको लाइट वेट और ज्यादा रियलिस्टिक और ज्यादा बेटर बनाया गया है। लेकिन यहाँ पे गूगल को पता है कि ये एक टाइप का फॉर्म फैक्टर मार्केट में नहीं चलेगा, उन्हें मल्टीपल पार्टनर के साथ काम करना पड़ेगा। इसीलिए उन्होंने एक्स रियल जैसी कंपनी जो ऑलरेडी AR ग्लासेस यहाँ पे बनाती है उसके साथ भी पार्टनरशिप करी है और एक डिवाइस बनाया जिसके आप कनेक्ट करके उसके अंदर भी Android XR का मजा ले सकते हैं। यानी कि Android XR एक तरह से आपको जो फ्यूचर होता है कि किस तरीके से Android यहाँ पे काम करेगा उसके यहाँ पर एक झलक देता है। और सिर्फ Android XR तक चीजें लिमिट नहीं है, गूगल का जो जेमिनाई और जो जेमिनाई लाइव होता है वो बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है, जिसके अंदर आप ऑटोमेटिकली उससे बात करके बहुत अच्छे तरीके से इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। ये काफी अच्छी चीज है। इसके साथ अगली जो अच्छी चीज जेमिनाई के साथ यहाँ पर ये है कि जेमिनाई के अंदर इंप्रूवमेंट बहुत ज्यादा आते जा रहे हैं और आप उससे किसी भी तरीके का क्वेश्चन पूछ सकते हो और वो आपको इंटरनेट ब्राउज करके आपको रियल में आंसर दे सकता है। यानी कि एक छोटा सा डेमो दिया था यहाँ पे गूगल ने कि एक स्क्रू है, उस स्क्रू को यहाँ पे कसना कैसे, तो उसका वीडियो यहाँ पर यूट्यूब पे कहाँ से निकाल कर देंगे वो बताया, कौन से टाइम स्टैम्प पे कौन सी चीज होगी ये बताना, ये बहुत अच्छा था। और इसके साथ ही जो प्रोजेक्ट मरीनर होता है, जो एजेंटिक एआई ला रहे हैं, वो काफी इंटरेस्टिंग है, जहां पे बस आपको एआई से ये बोलना है कि आप कोई काम उससे करवाना चाहते हो या फिर ऑनलाइन शॉपिंग करनी है या कोई फॉर्म फिल करना है, ये सारे काम ऑटोमेटिकली एआई जाके कर ले। यानी कि उसको बस बोलना है कि यार मेरे को यार बुक माई शो पे जाना और जो लेटेस्ट फिल्म लगी उसकी दो टिकट बुक करके देना, सारे के सारे काम ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे कर देगा। ये एआई के ऊपर ये लोग काम कर रहे हैं। और सिर्फ इतनी ही चीजें नहीं है, एआई के अंदर इन्होंने लिटरली काफी एक अच्छा काम किया है, जिसके अंदर आज के समय में आप कोड लिख सकते हैं, ऐप बना सकते हैं, उसकी टेस्टिंग वगैरह आप कर सकते हैं। इसके साथ ही रिसेंटली जो वीओ थ्री जो निकल कर आया है, जिसके अंदर आप वीडियो बना सकते हैं, इमेज जनरेट कर सकते हो, कमाल का है। क्योंकि इससे पहले एआई रिलेटेड वीडियोस बहुत ज्यादा आउटडेटेड थे, लेकिन आज के समय में एआई रिलेटेड वीडियो भी बना सकते हो और उसके अंदर ऑडियो भी दे सकते हैं।
जिसके अंदर जो बैकग्राउंड में आवाजें होती है वो भी आएंगी। इसके साथ ही आप उसे बता सकते हो कि किस तरीके का आपको एआई वीडियो चाहिए, उससे क्या डायलॉग बुलवाने हैं, ये सारी की सारी चीजें पॉसिबल है। और ये देख के इतना ज्यादा स्कैरी लगता है कि वीडियोस बिल्कुल ही ज्यादा रियलिस्टिक लगते हैं। और इससे ये देखना है मार्केट में कि जो मार्केट में फेक एआई वीडियोस की जो ऑलरेडी बड़ी प्रॉब्लम है, ये उसको बढ़ाता है कि कम करता है, ये बात है। क्योंकि लिटरली मार्केट में अगर एआई से वीडियो बनाना इतना ही अगर आसान हो गया जैसा गूगल ने यहाँ पे शोकेस किया है, तो आप समझ के रखिए कि यहाँ पे पूरी इंडस्ट्री चेंज हो जाएगी। मतलब आप समझिए कि यहाँ पे आपने सिर्फ एक वर्ड लिखा या कुछ सेंटेंसेस लिखा और उससे यूज करते हुए उसने पूरी की पूरी फिल्म बना डाली, जिसके अंदर ऑडियो भी है, एक्टर्स है, उसकी आवाज है, एक्शन है, सब कुछ आ गया उसके अंदर, वो भी कुछ मिनट के अंदर। ये बहुत खतरनाक चीज होती है। हालांकि इसका जो बड़ा इंपैक्ट होता है ना, वो न्यूज चैनल वगैरह आपके साइट पर पड़ सकता है। देखिए, क्योंकि आपको पता नहीं लगा कि जो वीडियो आप देख रहे हो रियल है कि फेक है और वो एक्चुअली में हो रहा है कि नहीं हो रहा, तो फेक न्यूज वाली जो प्रॉब्लम होगी वो यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़ सकती है। तो हाँ, चीज काफी अच्छी है, लेकिन एक नई टाइप की प्रॉब्लम भी यहाँ पे क्रिएट कर रही है। हालांकि Android की तरफ से बात करें तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, Android की तरफ से बात करें तो ऑब्वियसली मटेरियल थ्री एक्सप्रेसिव नई नई चीजें और जेमिनाई लाइव ये सब है, और एजेंटिक एआई जैसी चीजें भी मोबाइल फोन तक आ रही है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आई है, वो आई है ऑन डिवाइस एआई की, यानी कि मोबाइल फोन के अंदर जैसे जैसे एनपीयू ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है, वैसे वैसे डिवाइस के अंदर और ज्यादा कैपेबिलिटीज आती जा रही है, जिसके अंदर ये सारे टास्क आप मोबाइल फोन के अंदर कर सके। अभी मोबाइल फोन के अंदर इमेजेस जनरेट कर पाना काफी इजी है, इवन आप वॉलपेपर्स भी जनरेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप मोबाइल फोन के अंदर पूरा का पूरा वीडियो जनरेट कर पाना ये चीज पॉसिबल है, या फिर सिर्फ बोल के पूरे के पूरे वीडियो को एडिट कर देना, ये सारी चीजें भी यहाँ पे पॉसिबल होंगी। इवन आपको ये बता सकता हूँ, अगर एक फोटोग्राफ है और उसके अंदर आप एडिट करना चाहते हो तो आपको बोलना है कि पीछे से बैकग्राउंड में से लोगों को हटा दो, पेड़ों का कलर चेंज कर दो, लोकेशन बदल दो, ये सारी चीजें सिर्फ बोलकर हो पाएंगी। और ये सारी की सारी चीजें सर्वर साइड भी नहीं, आपके मोबाइल के डिवाइसेस पर होंगी। ये एक फ्यूचर होता है जो Android की तरफ से प्रोजेक्ट किया गया। देखा जाता है, आपको एक बात बता सकता हूँ, Android के अंदर जो इंप्रूवमेंट होने थे वो पिछले 10-15 साल में हो चुके हैं। अब जो इंप्रूवमेंट हो रहे हैं वो हो रहे हैं एआई के साइड में, और एआई की जो चीजें रहती है वही मोबाइल फोन के अंदर आ रही है और उन्हें ही बेटर किया जा रहा है, और इन्हीं से निकल के आपके अलग अलग एआई डिवाइसेस बन रहे हैं। चाहे मैं ग्लासेस की बात करूं, ग्लासेस कोई इंडिविजुअली स्टैंड अलोन डिवाइस नहीं होने वाला। जो भी ग्लासेस होंगे, जैसे मेटा का ग्लास हो गया, गूगल का ProjectAura में जो मल्टीपल ग्लासेस आएंगे, कोई भी चीज हो गई, ये सारे ग्लासेस आपके मोबाइल फोन के साथ ही पेयर अप होंगे और मोबाइल फोन के साथ ही इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करेंगे। भले ही फास्ट प्रोसेसर, बैटरी, कम्युनिकेशन लगाओ इनमें, लेकिन आज भी उनको लाइट वेट रखने के लिए इनकी कनेक्टिविटी मोबाइल फोन के थ्रू जाएगी और कई सारी प्रोसेसिंग मोबाइल फोन के अंदर ही होंगी और उसी के रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। और गूगल इसके अंदर अपनी Gemini AI को इंटीग्रेट करके काफी आगे बढ़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी जेमिनाई 2.5 प्रो ऑलरेडी काफी पावरफुल है और इसके साथ ही जेमिनाई नैनो का भी सपोर्ट ये लोग लेकर आ रहे हैं, जहां पे डिवाइस के अंदर ऑन डिवाइस एआई आ रही है। तो हाँ यार, इस तरीके से वो चीजें होती है, काफी तेजी से राइज अप कर रही है।
और सच में बताऊं 2020 से लेकर 2030 के बीच में हम एआई के अंदर काफी ज्यादा एडवांसमेंट देखेंगे, क्योंकि 2025 अभी शुरू हुआ है और गूगल ने जो चीजें दिखाई है और इस टाइप का फ्यूचर अगर वो लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं ना, तो यार बहुत ही खतरनाक वाली बात होती है। लेकिन हाँ, एक बात बता देता हूँ, कुछ एआई वाली चीजें अभी भी आप यूज कर सकते हैं, लेकिन हाँ जो फिजिकल प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे कि AR ग्लासेस या Samsung का हेडसेट हो गया, इसके लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। ये अभी मार्केट में जब आएगा तभी पता चलेगा, लेकिन डेफिनेटली आएगा जरूर, काम ऐसे ही होगा। और एआई के अंदर इंटीग्रेशन हमारी डेली लाइफ को बहुत ज्यादा इंप्रूव करने वाला है और आने वाले पांच साल में आप सोच नहीं सकते कि एआई का यूज करके आप और क्या क्या चीजें कर पाओगे। तो यार ये भी एक इंटरेस्टिंग दौर होगा और भी देखेंगे कि जब इनके प्रोडक्ट मार्केट में आएंगे तब ये किस तरीके से वर्क करते हैं और लोग इसको अपनाते हैं कि नहीं अपनाते, ये एक सवाल होगा। तो हाँ यार, ये कुछ ऐसी चीजें चल रही है। बाकी एआई को लेके आप लोग क्या सोचते हैं जरूर से नीचे कमेंट बताना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगले वीडियो के अंदर। Good bye.